केलो गाईज, इन्वेस्टमेंट ग्यान चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंज, आज हम LIC के अंदर एक ऐसी स्कीम के बारे में बात करेंगे जो आपको मंतली बेसिस पर फिक्स इंकम या फिक्स पैंशन प्रोवाइड कराती है अगर आप भी किसी ऐसी स्कीम के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं जहां से आपको फिक्स इंकम मिलती रहे तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टन है इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि LIC के अंदर किसी स्कीम के अंदर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए जहां से आपको फिक्स इंकम मिलती रहे बहुत से लोग ऐसे होते हैं दोस्तों जो शेयर मार्कित के इन्वेस्टमेंट से या मीजल फंड के इन्वेस्टमेंट से बसते हैं ताकि उनके पैसे पर किसी भी तरह का कोई रिस्क ना हो ऐसे समय दो ही ओप्शन निकल कर हमारे सामने आते हैं या तो हम post office की किसी scheme के अंदर पैसा invest कर दें या फिर LIC की कुछ एक schemes के अंदर अपना पैसा निवेश करें और उपर से अगर आपको चाहिए monthly income scheme तो ऐसी scheme में LIC की new G1 अक्षे policy का नाम सबसे पहले निकल गराता है इस वीडियो में मैं आपको new G1 अक्षे policy के बारे में A to Z information बताऊँगा कैसे हम इसके अंदर पैसा निवेश कर सकते हैं कितना पैसा निवेश करने के बाद में आपको अगले महिने से ही income शुरू हो जाएगी क्या क्या इसके अंदर अलग अलग तरह के options हैं किस तरह से काम करते हैं वो सारी बाते हम इस वीडियो में discuss करेंगे आप से निवेदन है कि प्लीज आप हमारे चैनल से आखिर तक जुड़े रहिए और हमारे इस वीडियो को जादर जादर लोगों को भी शेयर करें आखिर में आपको calculator पर calculate करके भी बताऊंगा कि कितना पैसा निवेश करने के बाद में आपको monthly basis पर हर महीने या हर सालाना या हर quarter में कितना पैसा fix आता रहेगा सबसे पहले दोस्तों new G1 अक्षे policy की अगर हम basic detail की बात करें तो इसके अंदर आप कोई भी वेक्ति इसके अंदर invest कर सकता है बशरते उसकी age 30 साल होनी चाहिए 30 साल से कम का वेक्ति इसके अंदर निवेश नहीं कर सकता maximum entry age इस scheme के अंदर 85 years है और minimum purchase price इस scheme के अंदर 150,000 रुपे है maximum की कोई सीमा नहीं है minimum annuity यानि के हर महीने कम से कम आपको 1000 रुपे की income मिलेगी ही मिलेगी इस scheme के अंदर निवेश करने के बाद में quarterly आपको 3000 रुपे की या half yearly अगर आप प्लान चूज करते हैं तो 6000 की और yearly अगर आप प्लान चूज करते हैं तो आपको 12,000 रुपे की कम से कम income मिलनी ही मिलनी है इस प्लान के अंदर निवेश करने के बाद में अब दोस्तों बात आती है कि अगर आप इस प्लान के अंदर निवेश करते हैं तो इसके अंदर loan की या surrender value की क्या facility है loan भी आप ले सकते हैं तीन महीने के बाद में अगर आप चाहें तो जितना पैसा आपने निवेश किया है उसके अगेंस्ट आप loan ले सकते हैं अपनी ज़रूत को पूरा कर सकते हैं surrender value भी इसके अंदर available है आप प्लान को लेने के बाद में कुछ दिनों के बाद में उसको surrender भी कर सकते हैं अब इस प्लान के अंदर दोस्तों जो मैंने आपको बताया है इसके अंदर अलग-अलग options आपको देखने को मिलते हैं न्यू जीवन अक्षे policy के अंदर अगर आपने एक बार पैसा invest कर दिया तो इसके अंदर कई सारे options देखने को मिलते हैं सबसे पहला option है option A immediate annuity for life यानि आपने माई के महीने में इस skim के अंदर पैसा invest किया तो जून के मद से ही आपकी जो मंदली pension है वो शुरू हो जाती है और ये pension तब तक चलती है जब तक आप जीवित रहते हैं तो option A के अंदर यही एक option आता है option B के अंदर दोस्तो ऐसा है immediate annuity with guaranteed period of 5 years and life thereafter यानि इसका मतलब यह है कि अगर आपने policy लेने के बाद में अगर policy holder की एक साल बाद या दो साल बाद death हो जाती है तो option A के अंदर उसी समय policy बंद हो जाती है लेकिन option B अगर आप चूज करते हैं तो इसमें आपको 5 साल की जो pension है वो मिलेगी मिलेगी यानि policy holder की अगर death भी हो जाती है तो जो उसके nominee है उनको 5 साल तक जो pension है वो मिलती रहेगी option C भी इसके अंदर available है option C के अंदर 10 साल का period होता है यानि 10 साल तक guaranteed period के लिए 10 साल तक pension मिलती रहेगी और अगर आप जीवित रहते हैं तो उसके बाद में भी मिलती रहेगी लेकिन अगर मानली जीए policy holder की 10 साल के अंदर अंदर death हो जाती है दोस्तो यही period बढ़कर हो जाता है 15 साल मानली जीए किसी ने policy को खरीदा और 2-3 साल बाद 4 साल बाद 5 साल बाद उसकी death हो जाती है option F के अंदर immediate entity मिलती है lifetime के लिए और इस option के अंदर ये भी facility है कि जितने पैसे आपने इस policy को खरीदने के लिए दिये हैं वो सारे का सारा पैसा policy holder के death के बाद में उसके nominee को मिल जाएगा तो ये option option F के अंदर आता है option G के अंदर immediate entity है यानि के जैसे ही आप ऐसे जमा करेंगे तो आपको pension तो मिलेगी मिलेगी बलकि आपको 3% पर annum के हिसाब से आपकी pension में increment होता चला जाएगा अब दोस्तो जैसे जैसे यहां पर जादा option है जादा facility जिस भी option के अंदर है पहले option के comparison में तो उतनी ही pension कम हो जाती है अब दोस्तो अगर हम बात करें इसके अंदर तीन ओप्शन और होते हैं ओप्शन H, ओप्शन I और ओप्शन J ये तीनों ही ओप्शन जोइंट लाइफ के लिए हैं यानि आप खुद के साथ साथ खुद के पार्टनर की भी अगर pension set करना चाहते हैं तो ये ओप्शन उनके लिए हैं अब जैसे अगर हम ओप्शन H की बात करें तो ये joint life immediate annuity है for life with a provision for 50% of the annuity to the secondary annuity on death of the primary annuity यानि के जैसे ही मान लेजिए किसी नहीं इस scheme को खरीदा तो उसको तो अमर जब तक वो जीवित रहता है वो सारी की सारी pension मिलेगी मिलेगी अगर उसकी death बीच में हो जाती है तो जितनी pension उस वेक्ति को मिल रही थी उसकी आधी pension उसके life partner को चाहे वो husband हो या wife हो उन दोनों में से दूसरे person को वो 50% जो pension है वो मिलती रहेगी अब दोस्तों इसके अंदर option आता है option I joint life immediate entity है जितनी pension उस वेक्ति को मिल रही होगी अगर उसने option I को चूस किया है तो उतनी ही pension उसके उसरे life partner को भी मिलती रहेगी और option J इसके अंदर available है option J के अंदर जितनी pension उस वेक्ति को मिल रही होगी उतनी ही pension उसके दूसरे जो life partner है उसको मिलेगी और जितने भी पैसे की वो policy उसने खरीदी है वो सारे का सारा पैसा उन दोनों की death के बाद में उनके 9 मिनी को मिल जाएगा तो जब भी आप इस scheme को खरीदें तो इस scheme को खरीदने से पहले अपनी मंधली income set करने से पहले आप दोस्तों इस बात का जरूर ख्याल रखें कि आपको option कौन सा suit करता है उसी option के अंदर आपको invest करना है अब दोस्तों मैं एक ideal amount के तहत आपको ये pension बता रहा हूँ आप अगर चाहें तो अपने पैसे को कम या जादा करके भी calculate कर सकते हैं मान दिजिए आज आपकी age suppose 40 साल के असपास है और आप 10 लाग रुपे इस scheme के अंदर invest करना चाहते हैं तो option A के अगर हम बात करें तो option A के अंदर ये दोस्तों जो GST के अलावा ये investment है यानि 10 लाग में आपको GST भी देनी होगी तो उस समय कितना amount होगा वो आप calculate करके देख सकते हैं मैं ये without GST आपको बता रहा हूँ option A के अंदर अगर मालेज़े आपने 10 लाग रुपे लगाए हैं और आपकी age लगभग 40 साल के आसपास है तो option A के अंदर yearly basis पर 61,500 रुपे के आसपास आपको pension मिलेगी और monthly basis पर अगर हम इसे calculate करें तो ये लगभग 950 रुपे के आसपास calculate होकर आती है quarterly अगर आप इस pension को लेना चाहते हैं तो 14,900 रुपे के आसपास आती है half yearly ये 30,200 रुपे के आसपास आती है यानि आप एक बार invest करने के बाद में किसी भी plan के तहत आप जो भी pension आपकी set होती है उसे आप monthly basis पर quarterly basis पर half yearly basis पर yearly basis पर ये yearly basis पर ले सकते हैं वहीं अगर हम option B की बात करें तो option B के तहट भी लगभग सेम ही आपको पैसा मिलता है अगर हम option F की बात करें तो option F के तहट आपको 53,100 रुपे मिलेंगे yearly basis पर और monthly basis पर वैलिस सो पचास रुपे के आसपास मिलेंगे या तो आप yearly basis पर अपनी pension को set कर सकते हैं या आप दोस्तों monthly basis पर भी अपनी pension को set कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों कर हम बात करें options H, I और J जो की joint life के लिए हैं तो yearly basis पर वहाँ आपको 69,200 रुपे की pension मिलेगी 10,000 रुपे इंवेस्ट करने के बाद में और monthly basis पर आपको 48,000 रुपे आसपास pension मिलेगी option J जिसमें जितनी pension policy holder को मिल रही है उसकी death के बाद में उतनी ही pension उसके दूसरे life partner को मिलेगी और जितना पैसा 10,000 रुपे उनने जमा किया है वो सारे का सारा पैसा उनके 9 मिनी को मिलेगा तो उस पिलान के तहत अगर वो invest करते हैं और चूज क 4270 रुपे के आसपास pension होगी अब दोस्तों इसके अंदर जैसा मैंने आपको भी बताया है सारी की सारी जानकारी आपको दी है इसके अंदर जब भी आप पैसा invest करें तो पैसा invest करने से पहले इस बात को जुरूर सुनिश्चित कर लें कि आप किस option के तहत अपने पैसे को invest क करना चाह रहे हैं कौन सा option आपके लिए सबसे best है मैंने यहाँ पर जितने भी option इसके अंदर available हैं 10 के 10 options को आपके सामने रखा है आप invest करने से पहले अच्छी तरह से सारे option को read कर लें और जो भी option आपके लिए suitable हो उसमें आप अपने पैसे को invest करें I hope आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को जादर जादर लोगों को शेयर करें धन्यवाद